मैंने नाव जेब और आपको देग रहा है सायल एने डिफेक्ट्स आज बहुत अपदस वीडियो ने वाली है आज इस वीडियो में इक बंदा जो डॉक्टर आकिट नाइक से सवाल करेगा कि दोधक और जन्नल जो है यह रेयल में एक्सिस्ट करती है नहीं करती और अच्छे जो आपको बहुत अबर फर्म्हां को बनादने दोधक करेंगे घर लॉक्टर जोधक षका रहा कि रॉकषि कि और सबूसे के लीडियोú में जो है आखरत का बहुत दिकर हुआ है और मुसल्मान जो है उसके असल दिन्दगी आखरत में होती है मरने के बाद जो दुनिया में अमाल करता है इसलिए इसलिए है कि वह इंतिहान से गुजरे और उसके बाद उसके असल दिन्दगी मरने के बाद या आखरत में जब उसक अगर कोई गेर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं माइक नमबर दो से मैं शेमा मंडल प्राइमरी स्कूल का टीचर हूँ मैं माल्दा डिस्टिक्स से आया हूँ मेरा मन में बहुत दिन से कुछ सवाल है मेरा धर्म के परती और जो सर्ग मुझ क्या सर्ग और नर्ग कहीं पर है ये मैं जानना चाहता हूँ या ये डर है जो इनसान को गलत काम करने से रोकता है इसके बाद मुर्ती पूजा के कारण रामदेब बाबा जी बोलते हैं श्री श्री रभी शंकर भी बोलते हैं के मुर्ती पूजा जैसे की जो मुर्ती है जो अपना कर्म किया है पहले धरली जी की हम लोग क्रिश्न के मानते हैं तो क्रिश्न ने जितना कर्म किया है अगर हम मुर्ती को देखते हैं तो उसको गुन जो है ओ हमें याद आने लगता है तो ये positive बोलते हैं कि मूर्ती को देखने से उसके अंदर में जो अच्छा ही गून था वो हम में जाग जाता है और हम ऐसा ही बनना चाहते हैं अच्छा बनना चाहते हैं अबने दो सवाल पूछा है पहले सवाल ये है कि क्या स्वार्ग और नर्क असली में है क्या फिर्फ डर पैदा करने के लिए इनसानों के लिए है स्वार्ग और नर्क असली है जन्नत और जानम असली है और असली चीज़ भी डर पैदा करती है जरूरी ने कि वो मनावती खु में जाईंगे जहां तके कि दूसरा सवाल है कि राम देव बाबा और श्रीशी रवीशंकर कहते है कि श्री कृष्ण को जब उसके तस्वीर को देखते है मूर्ति को देखते है जो अच्छे काम किए वो याद आते हैं और आप उनके जैसा बन जाते हैं ये कहरें श्रीशी रवीशंकर और हम्दियो बाबा, आप शीशी रवीशंकर में मानेंगे या वेद में मानेंगे, वेद कहती है, यजुर वेद चाप्टर नमबर 22, वर्स नमबर 3, ना तस्त्र पति में अस्ति, उस इश्वर की प्रतिमा नहीं, लिखाई सता सता रुपानिशद में, चप्टर नमबर चार, श्लोक नमबर उननीस, ना तस्यपति मस्ती, उस इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पिच्चर नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्टैश्यू नहीं, तो आप शीशी रविशं रवी छंगर की बात मानते है और वेस की बात को छोड़ देते है तो आप Ši Paři रवी छंगर के चेले बनते है लेकिन वेड के नहीं मैं भी अगर कुछ कुरान के खिलाव बात करूँ तो चोड़ दीजिए मैं हमेशा कुरान का वाला देता हूँ, कुरान अल्ला की किताब है, तो कुरान का हवाला देके, कुरान की बात करता हूँ, तो मानो, अगर कुरान को मैं छोड़ दूँगा, तो मेरी बात भी मत मानो, जो कुरान और सही हदीश के खिलाफ बात करता है, कितना भी बड़ा आलिम हो, उसकी बात मत मा मेरा डिबेट श्री श्री रविशंकर किताथ हो चुका है बैंगलोर के अंदर और वो डिबेट देखिए आप वो डिबेट का मुझू था concept of God in Hinduism and Islam in the light of the scriptures means धर्म की जतनी किताबे हैं उनकी कोशनी में खुदा का क्या तसवर है इसलाम और Hinduism में और मैंने इतने हवाले दिया वेट के Hindu धन क्या कहता है जैसे कि आपने देखिए हैंगे डॉक्टर दागिना इने बहुत अबदर स्रेफ्शन देगे समझाने ही कोशिश करें इस बंदे को कि आगर मैं भी जो है इसलाम यानि कुरान से अटके आगर कोई बात करूं तो मेरी भी बात ना मानो और मेरे को भी देखना छोड़ दो और सांसाथ वो यही दुबारा जो इसी बात पर करने ही कोशिश कर रहा है कि आपकी जो अपनी किताब है उसमें भी यही दिखर रहे है कि एक खुदा है कोई मुर्ती नहीं है एक खुदा है उसी की बात करना चाहिए अगला स्वाल माइक नमबर एक से अगर वहां पर कोई गयर मुस्लिम भाई है इसके बारे में आभीदानिक अर्थ काफिर का जितना तक जानता हूँ कुफरू से आया है यह सब तो सर इसका आभीदानिक अर्थ होता है इसलाम के गोपनियता को जो सिकार नहीं करता उसके सतता को जो सिकार नहीं करता उसको काफिर क्या जाता है आप ही के किसी एक चैप्टर में या किसी एक किताब में लिखा हुआ है सर अगर इस नाम से आपको बचना चाहते हो तो आप इसलाम कबोल करो या फिर और दूसरा कोई उपाई धूंड लो क्योंकि हमारे बहुत सारे मुस्लिम फ्रेंड्स है हम उसके साथ बहुत अच्छे तरह से लेटे हैं, बहुत अच्छे तरह से भीयव करते हैं, फिर भी हमको as a non-muslim, why I should call an a kafir? This is my simple question sir. बाइस आपका सवाल है क्या काफिर किसे कहते हैं, खुदी काफिर का उतने मानी भी दिया, क्योंकि उनने मेरी कसेट सुन चुकी है, और मेरी किताब भी पढ़ चुकी है शायद, इसमें काया के काफिर आता है लफ्स कुफर से, जिसका मानी है कैए इसलाम की हकानियत को जुटलाना, कुफर, मतलब ना मानना, इन शौट, काफिर मतलब जो इसलाम की हकानियत को नहीं मानता है, जो नौन मुस्लिम है, तो अब नौन मुस्लिम है क्या है, नौन मुस्लिम है ना, अब नौन मुस्लिम काफिर कहेंगे ना, और जो आपने आखरी पार जो बरावर से नहीं सुना मैंने यह का आप चाहते है कोई आपको काफिर नहीं बोले आपको क्या गाली लग रही है काफिर गाली नहीं ना काफिर मतलब जो इसलाम को नहीं मानता इंगलिश में बोलेंगे नौन मुस्लिम अगर आपको गाली लगत क्योंकि बोला जाएंगी आप मांते कि बुथ पुम्त समझë नहीं है मुड़़्ी पूजा साय हम हिंदू है मादूरगा का जब पूझा होता है माशेरा वाली का बहwwww यद्में भी लिखा है कि खुदा का खोई अ Azure ले अक्स में apresent करते हैं लिकिन अगर मुर्ति पूजा कर रहे हैं कुरान में दिखा गलत वेद में लिखाय गलत तो अगर करते हैं तो जो भी ककाफिर किस्वाल को अटियू की बात है तो बूरें इसलाम में किया डेफिनेशन है, उसके जवाब दिया कि हर वहर नौन मुसलिम यो इसलाम को नहीं मानता है। तो प्रक्र णिक योेह बी बता है कि अगर आप इसलाम में आ जाते हैं तो और आपकर आपको काफिर लगता है काफिर आप गारी टाइप का शब लगता है तो आप इसलाम में आजया तो आप आप जो है काफिर नहीं किलाएंगे और साथ-साथ उन्हे उन्हें किताब है हिंदू मदानव की वेद किताब उसमें भी लिखाया है उसका भी उन्हें लिकार किया है कि बुध की पुझा करना या जिए गलत है और अल्ला के अलभा जिए अल्ला का कोई माभूद नहीं तो पिर भी जिए बुध कई विए उसको कोफर के बारे में काफिर को पस्ता कि अधर है उसे को नहीं चुनिता उता है अगर सर मैं इस जगह में कहता हूं कि मैं मूर्ति पूजा को नहीं मांता थब मैं काफिर नहीं हुगा है करें लो I can say तो अपानि करिए ही हbbe मेड़ की पूजा नहीं सकते न नहीं से ज्टलाएंगे तो यह आप वेड के गरीब आएंगे अगर ने जुटलाएंगे मतलब आप करीब नहीं है उसका मतलब अर्बी में कहेंगे काफिर, इंग्लिश में कहेंगे नॉन मुस्लिम, हिंदी में कहेंगे गेर मुस्लिम, अर्बी, हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश में नॉन मुस्लिम? सर मैं एक नॉन मुस्लिम होके किया सर मक्का हच करने जा सकता हूँ माईसब का सवाल है कि वो नॉन मुस्लिम होके मक्का हच करने जा सकते मेरा पहला कोशन आप क्यों हच करना चाते जब मानते हैं ने मुर्ती पूजा घलत है अब इसार मान लिए आपके आप जब बोल रहे तो सही होगा मान लिए हम अच्छा तो में पहला जवाब दितों फिर आपके पास आता आप मान लिए तो अच्छी बाते क्यों गैर मुसल्मानों को मक्का मदिना जाने की इजादत नहीं है क्योंकि हर शेर के कुछ शरायत होते जिसा कल में ने कहा था हिंदुस्तान में कुछ एरिया है जिसे कहते हैं केंटोन्मेंट एरिया केंटोन्मेंट एरिया मत्तब सिर्फ मिलिटरी के लोग जा सकते हैं सिविलेंट नॉट अलाओड सिविलेंट नॉट अलाओड सुचे के मेरा जवाब सिविलेंट नॉट अला इसलाम के लिए वो लोकालाओ है बाकी लोकालाओ नहीं है पहला जवाब दूसरा जवाब हर मुल्क में जाने के लिए विजा की दर्वत है विजा विजा मिसाल सिंगापूर में गया था पहली बार 1986 में इमिग्रेशन फॉर्म बेली का था देद टू ड्रग ट्राफिकर अग इसी तरीके से हर कंट्री में जाने के शरायत है अमेरिका जाने के लिए सबसे ज़्यादा शरायत है तुम यह कर आई यूँ टर्रिस्ट अधर आपको भी रोकालाओ अधर यूटरिस्ट किसने हां लिखा मैं अभी तक मैं जानता नहीं हूँ डियू बिलॉँ टू यह क्यों लिखते पताने मुझे इसी तरीके से मक्का मदिना जाने के लिए एक एहम शरत है सबसे एहम शरत जो ज़रूरी है वो यह है कि वो शख्स जो मक्का या मदिना जाना चाता है वो अपने जबान से कहे ला इला इल्ला मौमद रसुल इल्ला ना कोई माबूदे सिर् का हम दादा हुआ करता था बड़े भाइया से उसने हमको सिखा है कभी किसी मस्जिद के सामने से जाओ अगर तुमको कुछ ना आए सिर्फ वही बात बोला ला इला इला ला मुहम्मद रसुल्ला इबादा बोलने के लाव यकिन करते हैं खुदा है के आज तो यकिन हो गया ठ तो पिता जी और मताजी के उपोछe क capita अउंपार पキ्लेभनने के साथ हुं तो वह भी वह बिता हमेरे प्लाव माने उनको पूचहा हैं पहले आप कबूल करेंके पिर उनको लेकिए न तो तेर दील से आपको बीकर्टी ग्लत पागणाया अब जटैने जोत्य पूल यह आप अपने दिल से करना चाते हैं यह तहाँ दिल से उसके बाद जिसको भी आप कहने का आप कह सकती है तो मैं अर्बी में क्योंग कम दुराएंगे वाइ नूट अस्च्धू अस्च्धू अल्छा इलाह इल्हा इल्लाह वास्च्धू मैं शहादत देता हूँ के अल्ला के इलावा कोई माबूद नहीं और महम्मद सलल्ला अलेह वसल्म उसके पैगंबर और बंदे है माशाला मुसल्मान हो चुके अभी मैं दूआ है इन्शाला अल्ला को और हिदाद दे आपको सबसे बहती जिंदे की दे इस दुन्या में और आखरत में भी और मेरी आपसे इलतिजा है कि ये पैगंब आप अपने वालिदें के पास भी लेके जाएए क्योंकि आपका फर्द है कि आप उनको हकानित बताए और इन्शाला आपको अगर जाने का है मक्का अभी आपको पासपोर्ट में चेंज करने पड़ेंगा और इन्शाला आप मक्का आप जा सकते इन्शाला मक्का करने हIP आपको मक्का करने आपको प्रद है में एक मेरा प्रचानिवंच ऊछल्छा का अगर कोई पड़न पास पहने तो एशाला जैसे कि आप ने वीडेमें ने देखा की इन्पमाण वेड़े ओशपने बदह दो दॉक्टर जागिनाइक ते स्वाल किया था कि मैं हिंदू होकर क्या हज कर सकता हूं या खाने कावा जा सकता हूं तो दॉक्टर जागिनाइक ने बड़ा दबाता से समझाने की कोशिश करी है इस शक्त को कि आप जिस तरीके से किसी मुलक के अंदर कोई कांट्रमेंट एरिया होता है आर्मी घिया होता है तो आप नहीं जा सकते अगर बहुत जा और जाने के लिए अगर आपका हज करने के लिए आपका मुस्लमान हो ना जरूरी जो है आप जाकर कर सकते हैं तो फिर जो और बागिनाइक ने शक्त को यह कि यहां कर नागरी को फिर भी आप पर नहीं जा पाएंगे तो उसने भी आगरी किया जो है बताने का मतब यह हैं कि हिंदी एंड पिर वह साथ यह भी कह रहा था कि उसके मापाप जो है वह हिंदू मजब से हैं और वह अकर इसलाम कभू कर रहता है तो उनकी जाद देना अपने यानी पैरेंट से या अपने मादा भीता से पूछने की दरूप नहीं है कि अगर आपको यकीन है कि अद्ला है कि और से कोई मभूत नहीं है और उसके पेगंबर आखरी नभी सल्लेलों अले वह सलम में तो आप इसलाम के ताहरे में दाखिल हुए तो उसी के तर्स इस बंदे ने आखिर में सलाम को बूल किया और कलमा बड़ा उमीद आज ची वीडियो बड़ी दबाता सरी की वीडियो लाइक कीजिए का अच्छा सब्सक्राइब कीजिए का फिर में नाइस वीडियो में है तो और बहुत खाया लखिएगा